है यह लो दोस्तों वेलकम टु यूनिक ऑनलाइन गुरू चैनल एकसल की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है जैसा कि एकसल की पिछली क्लास में हम लोग ने क्या पढ़ा we look up formula with exact match मतलब false के साथ आज हमनों क्या पढ़ेंगे we look up का formula with approximate match true के साथ ठीक है तो देखिए जैसा कि आप लोग देख सकते है table हमारी बनी हुई है ठीक है यह name है, designation है commission है और grade पूछा है तो grade निकालने के लिए एक अलग से हमें table भी दी है कि 1500 से 1700 के बीच में D 1700 से 2000 के बीच में C और 2000 से 2400 के बीच में B और 2400 से उपर जो भी commission होगी grade A ठीक है तो इसके लिए आईए हमनों formula लगा लेते हैं यहां करेंगे is equal to we look up ठीक है look up value हमें commission देखना है यह देखना है तो हम sell ले लेंगे comma आपको देखना किस में से है इस table में से इसको select कर लेंगे table array हो जाएगा comma column index number तो अगर यह commission मिल जा रहा है आपको यहां पे तो आपको grade चाहिए grade किस में है commission पहले में grade दूसरे में तो दो लिख देंगे और फिर comma अब एक चीज़ और दोस्तों देखिए दो लिखने पहले जब आप table select करेंगे तो आप इस table को lock कर देंगे जैसा कि आप लोग को cell difference वाले chapter में बताया गया है ठीक है lock क्यों करेंगे lock इसलिए करेंगे ताकि हमारा जो formula जब drag करें तो हमारी table जो है वो drag ना हो यह table नीचे ना है ठीक है comma कर देंगे अब lock हो गई हमारी table ठीक है column index number 2 और comma हमने true ले लिया tab और control enter देखिए answer आ गया 2144 B तो मतलब कि 2144 किसका है आपका 2000 से 2400 के बीच में है इसलिए इसको क्या grade मिला है B ठीक है 1631 D 1600 किसमे है आपका 1500 सो 1700 के बीच में इसलिए इसको D मिला है ठीक है दोस्तों तो आज हम लोग ने क्या सीख लिए वी लूक आप का formula which true मतलब एप्रॉक्स पिछली क्लास में हमने सीखा तक false के साथ exact match के साथ आज के लिए इतना ही thank you very much चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें कोई भी query हो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं ठीक है दोस्तों thank you